प्रिवास के रूप प्रवास के कारण इस वीडियो में पढ़ेंगे प्रवास के प्रकार प्रवास से सबंदित विजीन लक्षनों के अनुशार प्रवास के अनेक वरग हो सकते हैं या प्रवास को अनेक प्रकार प्रकार प्रवास के कह सकते हैं के कई व्रवागों में बंटा जा सकता है जैसे समय के और परवास कि अवधी के नितरेवRIS परवास में भाग लेने वाले वेक्षिश की संख्या यानि प्रवास कि परकृति ऐब हम आधारों के के आधार परकष्व को कि का लगों में विवक्त किया जा सकता है अब सरफ रतम देखते हैं काला अंशाल परवास कालम साथ चार रोगों में बांट सकते हैं एक तो प्राग एतिहासिक जिसे लिखा ना गया हूँ दूसरा एक पर वास जिसे लिखा गया हूँ कि 3 तीसरा जेन सब्स परवाग आख तरह क्या ने यह ढखेंट के यह तो धीर गल पर्वास हो सकना है सिट Lِّ का निवास हो सकता है और डेनिक तौश्चार ऍटा करण के अनुशाब करण अricsरव करण ग्रण ऑ प्तरु ऑपु से यह सब टर सब परवाष बढ़ा आप प्रागते अशी प्रवाद प्रवास मुख्यता जलवाई प्रवर्वतन के कार्ण होते के पलिस्टेंशन यूग के लिए यूगों और आंदर यूगों के कर्मिक आवागमन से जलवाईयू करम से सीतल और गर्म हो जाती थी पिर नहीं है तो वहां सरत्र है हीम पैदा हो जाती तिससे वहां के लोग अन्यतर दूस्टान पर चले जाते थे फिर वहां लगाता चलता रहा प्रारम भी मानव प्रजातियों का विकास होता था और दिरकाल प्रवास कारण था दूश्रा प्रवास लिखा जा सकता है अधी सिन युट्वज़ट सोकन ठीन इन सरेनियों में बांट सकते है है एक तो प्रांटिन निया आधणिक परवास युटनी रोमन सम्राजीों के विश्तार के फिल सुरूप होने वाले मानाओ प्रवास भार्तन में आरें का वाहत्मन भारतमे बहार्तियों का प्रवास है जना संक्या का उत्त्र दिशा के प्रस्दान है इसी प्रकार जुने प्रवास को परकट करता शर्वास के है इसँ आवधियों में लाखों लोगों ने रूप यूरोप से दक्ष नि सकी अमरिका जक्षिन अश्क्रिया के लिए प्रवास खी कि अब बात करते हैं अबदी के अमसार प्रवास के परकार ऐनकि काल कम इसका कोई नियत समय नहीं होता इस प्रकार प्रवास समाने तरह बड़े प्यमाने पर होता है कि यह लगू प्यमाने पर तोड़ी प्रवास फाहिस लोड़ ऑपिस एक पर देन प्रवास रोजाना रोजाना कि वह लिए जाने वाला प्रवास सहाधन प्रवास के उने इस liking एक बड़े नगर और उपने छेतर scroll में पाया प्रवास तीसरा बात करें मोश्मिय प्रवास मोश्म के अनुसार होने वाला प्रवास मोश्मिय प्रवास है इसके अंदर निश्चित समय तता रितु में प्रतिवर्स खुनने वाला माना प्रवास को मोश्मिय प्रवास का जाता है इस प्रवास का समय आवदी लगवंग निश्चित ह सोती है मोसम परवास उच परवतिया से निम में अधिक होता है हिमालह और आल परवाद्द उच परृर्वाथों इसे दो बागों में बान सकते हैं एक व्रहत पर और एक लगू पर व्रहत प्रवास बडए पमानते पर लोग का प्रवास दूसरा लगू शोटे मैंने पर लोगों का प्रवास बह dis agoney उत्राइब युक्त निरेहले thicken लोक kana हमे भ्राइब युक्त बहुत उधीक लगा कि अमय प्रवास नहीं डपने वाला सथान तर्री प्रवास सब्सक्रकाइब नोग की बात विठी में प्रतिवारी टीम अंतर्श्ट B dém數 सब् chuỗi राष्ट्राश्ट्यशों सब्सक्रण स्वस्सक्राइब अब बात करें केया की पुर्वारों। को टोपिक ऑन सकते हैं इस चुपिक का मेरतब़र क्याइब था ऑफ एक देश के दूसरे डेश ली हुने वाला मानव साथांद्र अंतराष्ट्य प्रवस कहलाता है यहां से जहां के यह प्रवास होता है जैसे लोग डेश एक अच्व JEFF-100 है नुक्तर एक महादी अच्वादिप में इस मैं इस प्रवासğNS अंतराश्य परवास में वरहत और स्थाई प्रवर्ति प्रवर्ति के प्रवास का महत्व सरवादिक है अर्वेत के बात है जलवायू महतवतार स्थान रखता है प्राग एतिज मानव स्थांतन प्राइब भोतिक कारणों से होते थे जल्वा यू प्रविर्टन इसका सर्वादिक शक्ति शालिकार्ण है एत्यासी काल में प्राकर्तिक आपडाउं के कारण अंतराष्ठे स्थांतन के अनेक उधारन बोले हैं प्रवास कटीवन सिधान्त के प्रतिपादक ग्रितिक टेलर के अंशार विश्व की समस्त मानव प्रदातियों का विकास मद्द्य ऐसी हमें अलग-अलग कालों में हुआ है इसी प्रकार वर्तमान काल में प्राकर्तिक आपड़ों जोसे भुकंप ज्वाला मुख्य उदगार बाड़ सुकादी के कारण बी अंतराष्ठे प्रवास बहुत कम होते हैं क्योंकि सरकारी नियंतन के कारण लोग अंतराष्ठे सीमाओं को नहीं लांगते कि अनेक बार ऐ प्रवास के दो मुख्य कारण है पहला आर्थिक आकर्षण दूसरा आर्थिक कटनाई जिन देशों में जन्संग अवर्दी और आर्थिक संसादनों की कमी से जीवन स्तर में गिरावट आने लगती है और विभिन आर्थिक कटनाई उत्मन होती है वहां के बहुत से लोग ऐसे देशों तता प्रदेशों में जाने के इच्छुख एमतत्वर होते हैं जहां चलवायू क्रिसी भूमी खनीज पदार आधी की रुप में प्रयापत आर्थिक संसादन उपलब्ध होते हैं आधीक प्रवास की धारा चलने लगती है आर्थिक कारनों से उत्पन अंतराष्टय प्रवास का सारोतम उदाड़न उरोप से उत्री क्रश्ण अर्ष कार्णशन चुचार्ण उत्राश्य प्रपास का उत्कर्श्ण उजारन उर्ष्ण से उत्री मना जा शकते हैं और जन्सन के अधिक हो गई थी जिससे संसादन कम पढ़ने लगे और आर्थी कटनाई के बढ़ती जा रही और जियूंस तर गिरने लगा कोलंबस द्वारा नई दुनिया का पता लगाने के लिए के बाद इरोप में अंटलाटिक पार उत्तरी तता दक्षनी अमरीका के लिए जन्सन के अपरवास पर आरंब वहा इसका मुख्य कारण यहीं विद्यमान विस्तरत कर्शी भूमी खनीज बढ़ार्थों शक्ति के संसाद्रों की प्रैपत अपलब दिती पर्तम इशुद के प करें अब बात करते हैं राजनितिक कार्ण वर्तमान समय में अत्राष्ट्य और कारण क्योंकि राश्टी नींत्रों के कारण सुतंतर अंतराष्ट प्रवाज लगबग समाप्त हो चुके हैं आज कर्ण कह सीमें सील हैं और राज्या के कारण ही देख्टी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकता है परफ्षमिशुद के के बाद पूरों तता यूरोपय देशों में समझ संभवता हैं अपने अपने उपन वेस्टों के लिए स्थांतन होते रहें जो मूलता आर्थिक होते हुए भी राजनेती कारणों से प्रिरी थे बिटे प्राज स्पैन पूर्टगाल इटली इंग्लेंड निदरलेंड अधी कि यूरोपय देशों की सरकारों ने अमरीका अफ्रिका इसी आस्टलिया में अपने अपने उपने सता समराज स्थाफित करने की उदेशा से मानब प्रवास को प्रोहसाइद किया इस परकार दीटे यूसुत बाद में देखते हैं यह बिल्कुल राष्ट्य प्रवास का प सीमित प्रवास होते हैं अब विशुके प्रमुक अंतराष्ट प्रवास के बारे में अध्यन करेंगे उसको दो बागों में बांट के इसका अध्यन किया चाह सकता है यह यूरोप को मैंने जैसे आपको बताया यूरोप में जनसंद क्या बढ़ी संसाधन कम होते गए वहा प्रवास रहे उन्होंने अपने ध्रम परचार के लिए इधर दूर जाना प्रार्म किया यूरोप प्रवास की बात करें दूतरी अमरीका यूरोप उत्प्रवास यानि बहिर प्रवास की मुख्य बुमी रही है यहां से सुन्वास कीचि में अंदमासा करके बार बढ़ने से अपलक धसमें सतर में ग्रावड प्रार्म हो गई इस जीए उक्ति फाने के लिए उरोपी है युक्व 줄 में लगे नवी देशों में आर्थिक संसाद्रों के सोशन की संभावना बढ़ गई पस्टमी रूपय देशों जिसे ब्रिटेन फ्रांस जर्मनी पूर्टगाल स्पेन नीदरलेन आधी के लोग तकनिकी रूप से विक्षित थे इसके साथ यूरोप में विक्षित तकनिक के ताग्यान भी द देशों से पहुंच के जिसे शिकर ही नए चेत्रों में आर्थिक संसाद्रों को तीवर विदोहन प्रारम हो गया अब यूरोपय देशों से प्रवास मुखिन दो दिशाओं हुआ एक तो हुआ विरल चेत्रों में और दूसरा शिटोशन कटिवने चेत्रों में क्योंकि वह से शिटोशन कटिवन में आदिते रहने के लिए और इस कारण वह शिटोशन कटिवन में ही रहे अब बात करते हैं 19 स्थावदी के प्रारम तक यूरोप में जनसंगय का दबा बहुत अधिक नहीं था इसके करण अधिकांस लोग समूंदर परवास के लिए त्यार नहीं थे कि तो 19 स्थावदी में यूरोपिय परवास के लहत तेजी से हो गई इसके प्रणाम स्रूप सन 1820 से 1940 के 120 वर्सों में लगो 6 क्रोड लोगों ने यूरोपिय विदेशों के लिए परवास किया सन 1913 में विशेज स्रूप ने आएंगी जब मातर एक वर्स में लगो 15 लाख विरोप निवरसी विदेशों के लिए स्थान पर हुए हम देखते हैं यूरोप से यह देखो कि यह कोलंबस ने खोज की स्रीमरिका की फिर द्वारा गया तो यहां इसको मार दिया गया था कोलंबस को इसका नाम करन वेस्पूशी के नाम पर रखा गया यहां लेटन अम्रिका की खोज की यूरोबियों लोगों ने अर्जन्टाइना की खोज की और बहुत सारे प्रियास करकर के इस मार रख को खोजा गया और बहुत सारे नाविकों ने इस भाग को खुजने के बाद में भारत की खुजकी 1498 में में वास्कोडिवां काम में हुए क्योंकि मैंने पूर में भी आपको बताया यूरोप से यूरोप से जब यह जाते थे तो यहां उशन कटीबंद चेतर आता है इस उशन कटीबंद चेतर के अंदर उमश्वर अवातावन रहता है तो अंग्रेज लोग यहां मर जाया करते थे वह दो ही जिगह पर गए एक वीरल भूमी पर गए दूसरा सोटरीबंद के इंदर चेतर यह उशन बीच में ऐने के कारण यहां यूरोपी लोगों मर जाते थे इस कारण इस छेटर को भूरा की कबर आजाता है गिन्नी का तु तथ्खै यह किन्नी नवीक्त नाविक बना यहां से मेगलन निकल करके पहला नाविक बना जो पूरे विश्यों का चक्र लगाने वाला नाविक बना इस परकार यूरूपिय लोगों ने विभिन देस्कां की खोजें की प्रवास के लिए प्रवास के लिए प्रवास किये अर्थिक नहीं थे केवल प्रागत इसी काल में ने एक बार माना परजातियों का बाहर के उस्थांतर हुआ वहां विक्सित होने वाली मानम परजातिया प्रवास के द्वारा विश्व के विविन भागों में पहुंच गई अठार्वी स्तावदी से लेकर जित्य विश्व तक चीन भारत जपान आदी जनसंगया वाले देशों में निक्कत वरती कम जनसंगया वाले शेत्रों के लिए मलाइशा, ठाइलेंड, इंडेस्या, विएतनम, विलिस्पिन, वर्मा, आदी देसों में जाकर बसे हैं आज बी मलेश्या की जनसंगया 45 परतीर सत, जनसंगया, 17 परतीर सत,??? कि इंडेसिया इंडोनेशिया वियतनाम फिलिस्पिन और वर्मा की दिनसंग के हमें परवासी चीनियों का प्रति से दो से पांच प्रति सक पाये जाता है सन अठारा सो बीस से लेकर उनीस सो पचास तक कि अबदी में चार लाख चीनी लोग सूंतराजी अमरिका के लिए के निडाल के अंदर पीरू आस्टेलिया हवाई दी पर गें कुछ प्रिवास सब्देश लोट आये कि अधिकांस भी देशों में ही बस गए जपान की तीष बहती जंसंग श्याया नेथि परवास को पुजस्ताइग कि य defensy परवास का प्रेपत प्रहूस्तान प्रवाथ कैस्त जबान से पुनिशी स्थे में कुर्याए वहा अब करते हैं अपने भारत स्रिलंका मलेशिया इंडेसिया है आधी देशों में गयदिस में कुछ सवदेश नहीं लोटे विद्वेसों में रहे इसका कार्ण था एक तो धर्म बजार करने के लिए रेक अंग्रेजों द्वारा किसी कारे विश्येस के लिए उनको ले जाया गया में ठाख इसकाल में ठेटिस उतमयस में खर्तों पगाणनों में कारे करने के लिए लाघंप हास्तिय के लिए हैन्वार सिरलंका मलाया इंडेसिया अधी देसों में में भी गए और अधिकांस नहीं बसे आज लगबग 50 लाग प्रवस्ती भारतिये विद्यसों में सन 1947 में भारतवाग विवाजन के प्रणाम शुरूप लगबग 1 क्रोड हिंदू पाकिस्तान से भारत आए और 3 क्रोड से अधिक मुस्लमान भारत से पाकिस्तान गए प्रवास अधिक मुद्ध है और केवल पूर्णितिक दलों सिष्ट मंदलों विग्यानिक सलाकारों खिलाडियों आदि के लिए प्रवास सीमित समय के लिए ही होते हैं इनकी प्रकृति पूर्णत ऐस था ही है तो आद हम इस वीडियो में प्रवास के बारे में बढ़ा अब पढ़ेंगे प्रवास का एक और अंतर देशी हैं आंतरी प्रवास अगले वीडियो में पढ़ेंगे है हन्यवाद